नमस्कार दोस्तों मैं कोमल मिश्रा एक्जाम नगर प्लेटफॉर्म पे एक बाफिट से आप सभी का स्वागत करती हूँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम भारत में रोपी कमपनियों के आगमन के बारे में जानेंगे और भारत में कौन-कौन सी उरोपी कमपनियों का आगमन हुआ किस समय हुआ उनके बारे में हम जानेंगे करमानुसार कि पहले कौन सी उरोपी कमपनी भारत में अपने कमपनी की स्थापना की थी उसके बाद कौन सी कमपनी आई थी भारत में आज हम इस वीडियो में सारे उरोपी कमपनियों के बारे में जानेंगे करमानु सार तो दोस्तों आए जानते हैं कि वह उरोपी कमपनियां कौन-कौन सी थी और कौन सी कमपनी भारत में पहले स्थापित हुई थी दोस्तों जैसा कि हम हमेशा से ट्रिक वाले वीडियोज लाते हैं तो भारत में रोपी कमपनियों के आगमन के क्रम को भी आज हम ट्रिक के सहायता से याद करेंगे ट्रिक के माध्यम से भारत में रोपी कमपनियों के आगमन को याद करेंगे पुत्र अड़ा डैड़ फशा, यह हमारा ट्रिक है, इस ट्रिक के माद्याम से भारत में रोपी कमपनियों के आगमन को क्रमा अनुसार याद करेंगे, तो दोस्तों ट्रिक का जो पहला शब्द है वह है पुत्र, पुत्र से हो गया हमारा पूर्टगाली, पुत्र से क्या हो में अपने कंपनी की स्थापना की थी अगला है हमारा अ पुत्र हो गया हमारा पुत्र से पुत्र गाली औ से हो गया हमारा अंग्रेज अंग्रेज इन्होंने अपने कंपनी की स्थापना भारत में की थी अगला है हमारा डैड डैड से हो गया डैनिस इनकी कमपनी की स्थापना सोरा सो सोरा में हुआ था भारत में और फॉर्स से हो गया फ्रांसिसी सोरा सो चौसट में इनकी कमपनी की स्थापना हमारे भारत में हुई थी लास्ट है हमारा सा सा से हो गया स्वीडिश इनकी कमपनी की स्थापना 1731 में इनों अपने कमपनी की स्थापना हमारे भारत में की थी तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि बड़े ही कम समय में हमने भारत में रोपी कमपनीयों के आगमन को क्रमा नुसार याद किया ट्रिक है हमारा पुत्र अड़ा डैड फसा यह हमारा ट्रिक है इस ट्रिक के माध्यम से आज हमने इरोपी कमपनियों के आगमन को याद किया है पहला हमारा पुत्र पुत्र से हो गया पुर्त गाली इन्होंने 1492 में अपनी कमपनी की स्थापना भारत में की थी अ से हो गया अंग्रेज, 1200 में इनकी कमपनी की स्थापना हुई थी, अंग्रेजों ने 1200 इस वी में अपनी कमपनी की स्थापना भारत में की थी, अगला हमारा डा, डा से हो गया डच, इनकी कमपनी की स्थापना 1202 में हुई थी, डचों ने अपने कमपनी की स्थापना 1202 में क अपने कमपनी की स्थापना भारत में की थी तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि ट्रिक का जो हमारा सब्द है वो बहुत ही शरल भाजा का सब्द है पूत्र अड़ा डैड फसा यह हमें बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा और इससे रिलेटेड जो हम अपने पॉइंट को य पहुचे आप सभी उसका लाब ले वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में सेर करें हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा धन्यवाद